Hello friends, welcome back AAHIL TECH YouTube channel. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आप लोग के लिए एक और यहाँ बेहतरीन मोबाइल एप्लीकेशन लेकर आया हूँ, जिसकी मदद से आप रिचार्जेस और बिल पेमेंट्स करके अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। क्योंकि गाइस आपको इसमें कमीशन भी अच्छा मिल जाता है, प्लस ये आपको आईडी यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड की जाती है और इसमें आपको यूपीआई का भी ऑप्शन मिल जाता है, जिससे आप इंस्टेंट में अपने वॉलेट को टॉप अप कर सकते हैं। आपको वेट नहीं करना है फंड रिक्वेस्ट लगा के ये पैसा आएगा तो अपना वर्क स्टार्ट करेंगे। यही गाइस आप इंस्टेंट में अपने वर्क को टॉपअप करेंगे और अपना वर्क यहाँ पे इजीली स्टार्ट कर लेंगे। सो गाइस चलिए मैं वीडियो को शुरू कर लेता हूं। सबसे पहले गाइस आपको प्ले स्टोर में इस एप्लीकेशन को यहां से डाउनलोड कर लेना है। Public Recharge ये नाम है इस कंपनी का, और आप इसे यहां से इंस्टॉल कर लीजिए अपने मोबाइल में, और इंस्टॉल करने के बाद इसे यहां से ओपन कर लीजिए। सो गाइस जब आप इसे ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस यहाँ देखने को मिल जाता है। सबसे पहले आपको इसमें आईडी क्रिएट करनी पड़ती है। आईडी क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है not a member sign up now का। आप इसके ऊपर यहाँ सिंपली कर देंगे क्लिक। इसके ऊपर सिंपल आप जब क्लिक कर देंगे तो आपके सामने यहाँ पे मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और अपना नाम डाल के यहाँ पे रजिस्टर मी के ऑप्शन पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपका यूजर आईडी पासवर्ड आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पे सेंड कर दिया जाएगा, जिसको आप यहाँ पे डाल के यूजर नेम और पासवर्ड में डाल के आप इसमें सिंपली लॉगिन कर सकते हैं। जो लॉगिन का ऑप्शन आपको मिल जाता है। फॉरगेट पासवर्ड, फॉरगेट पिन के ऊपर क्लिक करके कभी भी आप पासवर्ड को अगर भूल जाते हैं तो रीसेट यहाँ से सिंपली कर सकते हैं। ओके, जब आप इसमें लॉगिन कर जाएंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। सबसे ऊपर आपका यहाँ पे वॉलेट होगा, जितना भी आपके वॉलेट में बैलेंस होगा ये ऊपर आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके अलावा गाइस यहाँ पे स्क्रॉल होता हुआ आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन बोर्ड दिख जाएगा। जो भी नोटिफिकेशन होगा आपको यहीं पे देखने को मिल जाता है। इसके अलावा गाइस आपको यहाँ पे मिनी स्टेटमेंट की तरह सक्सेस, पेंडिंग रिफंड और फेल रिचार्जेस की यहाँ पे आपको जानकारी मिल जाती है। आप यहीं पे यहाँ से चेक कर सकते हैं। इसके बाद गाइस आपको यहाँ पे सेंटर में सर्विसेज का ऑप्शन मिल जाता है। इसमें गाइस आपको सबसे पहले यूपीआई का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे यूपीआई के ऊपर आप क्लिक करके जितना भी आपको अमाउंट यहाँ पे ऐड करना है अपने वॉलेट में यहाँ अमाउंट डाल दीजिए और नीचे ऐड बैलेंस के ऊपर जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम, मोबीक्विक इसके द्वारा आप अपने वॉलेट को इंस्टेंट में टॉप अप कर सकते हैं। इंस्टेंट में अपना वर्क यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हैं। सो गाइस इसके बाद नेक्स्ट आपको ऑप्शन मिल जाता है प्रीपेड Mobile Recharge का। कस्टमर का जो भी यहाँ पे सिम होगा आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद गाइस आप यहाँ पे कस्टमर का मोबाइल नंबर और अमाउंट यहाँ पे डाल दीजिए। ब्राउज प्लान पे क्लिक करके आप प्लान भी चेक कर सकते हैं। माई ऑफर पे क्लिक करके उस कस्टमर पे के मोबाइल नंबर पे जो भी ऑफर चल रहा होगा वो ऑफर आप वहाँ पे देख सकते हैं। सिंपली यहाँ रिचार्ज के ऊपर क्लिक कर देंगे, आपका रिचार्ज यहाँ पे सक्सेसफुल हो जाएगा। इसके अलावा गाइस आपको डीटीएच का ऑप्शन मिल जाता है। कस्टमर का यहाँ पे डीटीएच यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पे अपना सब्सक्राइबर आईडी और अमाउंट यहाँ पे डाल के रिचार्ज पे कर दीजिए क्लिक, रिचार्ज यहाँ पे सिंपली हो जाता है। इसके अलावा गाइस आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिल जाता है पोस्टपेड का। तो पोस्टपेड में भी आपको सेम वही प्रोसीजर यूज करना है। कस्टमर का यहाँ पे सिम प्रोवाइड कर चेक कर लीजिए यहाँ पे और यहाँ पे मोबाइल नंबर डालिए, अमाउंट डालिए, पे बिल के ऊपर कर दीजिए क्लिक, यहाँ पे पेमेंट हो जाता है। इसके अलावा गाइस नेक्स्ट ऑप्शन आपको इसमें मिल जाता है इलेक्ट्रिसिटी बिल पेमेंट का। अब यहाँ पे आपका जो भी यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड होगा वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे अपना कंज्यूमर नंबर आप यहाँ डाल के फेच बिल के ऊपर जब क्लिक करेंगे, बिल यहाँ पे फेच होके आ जाएगा और आप इजीली यहाँ से पेमेंट कर सकते हैं। सो गाइस ये सब आपको इसमें सर्विसेज मिल जाती हैं। इसके अलावा गाइस आपको यहाँ पे नीचे ऑप्शन मिल जाता है मोर का। तो मोर के ऑप्शन पे जब आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे कमीशन आप चेक कर सकते हैं। जो भी कमीशन यहाँ पे मिल रहा होगा इसी में आप यहाँ पे कमीशन देख सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपको प्रीपेड का कमीशन आप यहाँ पे देख सकते हैं। एयरटेल में 2.50 का और बीएसएनएल में आपको 5.25 परसेंट का। और यहाँ पे देख सकते हैं आइडिया में आपको 3.75 और जियो में 3.50 और जियो में आपको 3.50, वोडाफोन में 4 परसेंट के कमीशन यहाँ पे मिल जाता है। सो गाइस वीडियो को जरा पुश करके आप यहाँ पे अच्छी तरह से देख सकते हैं। आपको ये रिचार्जेस पे कमीशन मिल जाता है जो कि 5.25 परसेंट तक का कमीशन आपको इसमें मिल जाता है रिचार्जेस पे। नेक्स्ट आपको ऑप्शन मिल जाता है डीटीएच रिचार्ज का। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं टाटा स्काई में 3.20 परसेंट, वीडियोकॉन में 3.55 परसेंट, सन डायरेक्ट में 3.65, डिश टीवी में 3.60 और एयरटेल डिजिटल टीवी में 3.55 का कमीशन आपको यहाँ पे मिल जाता है। सो गाइस ये कमीशन आपको यहाँ पे मिल जाता है। इसके अलावा गाइस आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है रिचार्ज हिस्ट्री का। आप यहाँ 24 आवर्स की रिचार्ज हिस्ट्री यहाँ पे चेक कर सकते हैं। अकाउंट रिपोर्ट आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। लॉग आउट का ऑप्शन आपको यहाँ पे भी मिल जाता है। इसके अलावा गाइस जो आप थ्री लाइन पे निशान पे ओके करेंगे तो यहाँ पे आपको एडिट प्रोफाइल करने का ऑप्शन आपको यहाँ मिल जाता है। और यहाँ गाइस आप अपने प्रोफाइल को एडिट और व्यू यहाँ से कर सकते हैं। पासवर्ड अपना आप सिंपली यहाँ से चेंज कर सकते हैं। पिन भी आप जब चाहें यहाँ से चेंज कर सकते हैं। सो गाइस ये आपको सर्विसेज इसमें देखने को इसके ऐप में मिल जाता है। इसके अलावा गाइस आपको यहाँ पे खुद से आईडी क्रिएट करना है, आपको कोई यहाँ पे आईडी की कॉस्ट नहीं देना है, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको यहाँ पे आईडी मिल जाती है और अपना वर्क आप यहाँ पे कर सकते हैं। सो गाइस अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आपको इस एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से डाउनलोड करके प्ले स्टोर से आप यहाँ इसमें अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं और अपना वर्क यहाँ पे इजीली कर सकते हैं। सो गाइस उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल को नया सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइए। जो से मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।